तो आज का ये model बहुत ही खास होने वाला है अगर आपको हमारा थमनेल लेक कराए है ना तो आपको बहुत ही satisfaction मिलेगे इस model को देखने के बाद आपको लगेगा नहीं ये model जैसा था वैसा ही similar था इसके लागत के मैं पहली बात कर दूँ मैं बता दूँ कि इस model को बनाने में आपको कतना पैसा लगेगा आपने जब यूटूबर सर्च किया होगा ना 5-6 लाक रुपए में घर के design तो आपको ये model दिखा होगा तभी आपने इस पर click किया है तो बिल्कुल हाँ दोस्तों मैं 5-6 लाक में आप इस model को बना सकते हैं बट मैं आपको एक चीज और inform कर यह है वो सब हो सकता है possibility कि आपके इतने पैसे में ना हो पाए हाँ आपका structure वगएरा सब कुछ खड़ा हो जाएगा आपको थोड़ा पैसा और लगा घर कि बिल्कुल सेम ऐसा ही model बना सकते हैं तो model बहुत बेतरी नोने वाला है वीडियो को आपको पूरा देखना है और मै पर एक लिंक मिलेगा उसे लिंक पर क्लिक करके छोटी चीफीस दे करके आप इसका 2D डाउनलूड कर सकते हैं इसमें आपको सब कुछ मेंशन होगा कि जिन कहां बना है पिलर कहां बना है पिलर की location किया सब कुछ पता चल देगा और आप इसे model को आसानी से बनवा सकते हैं तो आज का model हम describe कर लेते हैं उसे पहले आप से बताऊंगा कि अगर आप में विदक इसमाल house plan को दोस्तों subscribe नहीं किया है ऐसे video पाने के लिए तो आप जिरूर करके रखेएगा तो सबसे पहले बात करें इसके हम front के तो यह इसका front है side से दोस्तों यह closed है पूरता देख सकते हैं तीनो side से closed है इधर मैंने पेड़ बगएरा कुसे लगा रखें इससरफ decoration के बद लिए हैं आपने ignore करिएगा तो front इसका यह सब्सक्राइब दो पिलर उस पर बेतरीन से एक design beam का और आगे आपको एक बेतरीन से window का design मिलता है जो कि आपका round shape में है और उपर आपको जाली दिखेगा इस room में क्योंकि यहां पर एक bad room है तो उपर मैंने जाली भी दी है अगर आपसे नहीं लगाना चाहत है तो हटा सकते हैं आपने according आप थोड़ा बहुत चेंजमेंट कर सकता है फ्रिंट की बात तो यह होगी top से देखें तो यह आपका गुम्टी बना हुआ है पूरा इसी को आजम define करने वाले हैं आप सबी लोगों के लिए बहुत प्यारा model तो बात करते हैं इसके ground floor की तो य इसके ground stairs से उपर शड़ेंगे तो यह आपको बारंदे का design मिलता है इस बारंदे का design में इस side भी मैंने एक जाली type की लगा रखी है जिससे पूरा closed हो जाता है और आपकी पास होती रहेगी इसका इसी बारंदेश आपकी हर जगल entry होगी सच पले इस room में यहाँ पर भी इस होगी इसलिए मैंने door दिया है और main entry यह होगी जहां से आपका main दरवाजा है और यहाँ वी एक window है मैं अभी दिखाऊंगा top view तो आपको समझ में आ जाएगा तो जब उपर से देखेंगे तो इस बारंदे से सबसे पहले इस gauge room को आप access कर पाएंगे जो कि यहाँ पर देख बचेंगा और इसी आंगर में मैंने open kitchen इसी corner पर बना रखा है जैसे आप entry करेंगे वहाँ पर ही इसी वज़ें इसमाने आए कि window भी दिया था प्रॉप्र ventilation के लिए है ना इसके बाद हम बात करें इधर की इस corner पर आपको एक और bad room देखने को मिलता है इसका door आपको मैंने इधर से दिया है यह दोस्तो लेटेंट बात है इसका door यहां से दिया है और इधर यह आपकी stairs है दिखें इस corner से हैं आपकी आप स्टार्ट करेंगे turn होगे और फिर turn होगे यहाँ पर जो space बचेगा आप dining area के लिए इस्तमाल कर सकते हैं और बेतरीन तरीके से यहाँ पर two bad room यह model बनकर ready हुग है इसके dimension में गरा जानने के लिए आप हमारे small को download कर सकते हैं लिंक आपको description मिलेगा महाँ पर click करेंगा description पर तो आपको link मिलेगा download this model उस पर click करेंगे आपको छोटी सी fee पे करनी होगी जिसमें आपको पूरा 2D model मिल जाएगा 2D का मतलब है कि कमरे का size क्या है kitchen का size क्या है लेट बात का यह सब कुछ वहाँ पर mention होता है और आप pillar बगारा कहां पर बनाने भी सब कुछ mention होगा मिस्त्री को सब आप देखाएंगे और आप model बनकर ready हो जाएगा बना देगा वो तो यह तो आग्राउंड फ्लोर की बात होगे आपको समझ में आ गया होगा दो बैट डूम किचेन लेट बाद डाइनिंग हाल केचेन वगयरा सब को देखने को बिलता है और फ्रेंड का elevation त इसको डखने के लिए यहां पर डूर और एक विंडो और यह आपकी open kitchen बनकर ready हो जाती है तो पांस से छह लाग के बीच में इसका आपका structure दोस्तों खड़ा हो जाएगा अगर आप finishing बगार अगर चाहते तो और पैसा आपको लगेगा है ना तो जो आपने सर्च किया होगा यूट्यूब पर पांस से छहलाग रुपाई के बीच में घर के नक्से तो वो आपको मिला होगा तो आपने सोचा होगा इस वाल वीडो देख लेए तो बिल्कुश चाहिए दोस्तों आप यूडियो को देखिए इसका टूडियो मॉडल भी डाउनलूड करीएगा और आपको कैसा लगा हमें जरूर दीजिएगा तो अपना कमेंट जरूर दिया करिएगा कमेंट कर देते तो मुझे मोडिवेशन मिलता है ऐसे मॉडल बनाने के लिए थांक्स वाच